आज मैं आपको एक ऐसी एप्लीकेशन बताऊँगा, इस एप्लीकेशन से आप एक हज़ार रुपए का loan यहाँ पे ले सकते हैं। मिनिमम आप यहाँ पे एक हज़ार, मैक्सिमम आप यहाँ पे दस हज़ार रुपए का यहाँ पे loan ले सकते हैं और इस loan को आप इंस्टेंट अपने बैंक खाते में भी यहाँ पे ट्रांसफ़र कर सकते हैं, जिसका टाइम आपको पूरे पैंतालीस दिन का मिलेगा। पैंतालीस दिन के बाद आपको इसकी रिपेमेंट करनी है और आपको एक रुपए का भी यहाँ पे ब्याज नहीं देना। आपके पास अगर पैन कार्ड साथ में आधार कार्ड है तो इंस्टेंट आपको इस एप्लीकेशन से यहाँ पे लिमिट मिल जाएगी। तो अब मैं चलता अपने मोबाइल की स्क्रीन पे, आपको प्रॉपर डिटेल यहाँ पे शेयर कर दे रहा हूँ।
तो यहाँ पे देख सकते हैं मुझे यहाँ पे जो लिमिट मिली है तो पूरे एक हज़ार रुपये की मुझे यहाँ पे लिमिट मिल चुकी है। अब जो मुझे एक हज़ार रुपये की लिमिट मिली है, इसको मैं इंस्टेंट अपने बैंक खाते में भी यहाँ पे ट्रांसफ़र कर सकता हूँ। तो यहाँ पे आपको ऊपर की तरफ देख लेना है, हमारे यहाँ पे जो अवेलेबल लिमिट है तो पूरे एक हज़ार रुपये की मुझे यहाँ पे लिमिट मिली है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप इसकी लिमिट को इंस्टेंट अपने बैंक खाते में भी यहाँ पे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो यहाँ पे इसको ट्रांसफ़र कैसे करना है और loan के लिए अप्लाई कैसे करने हैं और कौन कौन से डॉक्यूमेंट यहाँ पे लगने वाले हैं, तो सारा मैं आपको इस वीडियो में यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारे यहाँ पे जो loan है पूरे एक हज़ार रुपये का हमारे यहाँ पे loan है। अगर मैं एक हज़ार रुपये के loan को अपने बैंक खाते में ट्रांसफर करता हूँ तो मुझे यहाँ पे पूरे एट्टी टू रुपये का यहाँ पे चार्ज देना पड़ेगा। तो यहाँ पे जो आपके खाते में आएंगे नौ सौ सत्तर रुपये आपके खाते में आएंगे और एट्टी टू रुपीज़ का आपको यहाँ पे चार्ज देना पड़ेगा। तो जिसका टाइम आपको देख सकते हैं, अगर आप यहाँ पे बीस तारीख को इसको अपने बैंक खाते में ट्रांसफर करते हैं तो आपको अट्ठारह फरवरी दो हज़ार चौबीस को इसको यहाँ पे पे करना पड़ेगा। तो आपको मैक्सिमम टाइम यहाँ पे एक मंथ का पे मिल रहा है, सिर्फ बयासी रुपये का आपके ऊपर यहाँ पे चार्ज लग रहा है। अगर आपको भी एक ऐसी एप्लीकेशन की जरूरत है जहां से आपको कम इंटरेस्ट के ऊपर यहाँ पे loan मिल जाएगा, तो उसके लिए आपको वीडियो को एकदम लास्ट तक देखना है, क्योंकि कुछ लोग यहाँ पे क्या करते हैं वीडियो को यहाँ पे कंप्लीट नहीं देखते, बाद में जाकर बोलते हैं कि हमें इस एप्लीकेशन से यहाँ पे loan नहीं मिलता। जो इस वीडियो को यहाँ पे कंप्लीट देखता है उसको अच्छे से समझ आ जाता है कि कैसे यहाँ पे loan के लिए अप्लाई करना है और कैसे loan आपको यहाँ पे मिलेगा। तो कुछ लोग यहाँ पे वीडियो को नहीं देखते जिनको वहाँ पे loan नहीं मिलता। तो यहाँ पे इसको ट्रांसफर करने के लिए आपको करना क्या है और loan कैसे अप्लाई करना है, तो सारा मैं आपको इस वीडियो में यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे आपको जो ऑप्शन दिख रहा है ये वाला, तो आपको इस वाले ऑप्शन पे यहाँ पे टैप कर देना है। तो जैसे ही आप इस वाले ऑप्शन पे टैप करेंगे आपको यहाँ पे ऐसा इंटरफेस यहाँ पे मिलेगा। तो यहाँ पे बोल रहा है कि सबसे पहले आपको सिंपल सी केवाईसी प्रोसेस यहाँ पे करना पड़ेगा। तो आपको यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे आपको टैप कर देना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको यहाँ पे पांच ऑप्शन मिलेंगे। यहाँ पे आधार आईडी का ऑप्शन आपको मिलेगा। सबसे पहले आपको आधार आईडी को सबमिट करना है, उसके बाद अपने पैन कार्ड को सबमिट करना है, उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं नीचे ओटीपी आएगा, ओटीपी को सबमिट करना है, उसके बाद आपको अपने जो बेसिक सी डिटेल है उसको फिल करना है, उसके बाद अपने डॉक्यूमेंट को फिल करना है। इंस्टेंट आपको इस एप्लीकेशन से यहाँ पे loan मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैंने आपको बोला था किसी भी एप्लीकेशन पर अगर हमारे को loan को अप्लाई करना है तो सबसे पहले हमारे को उसकी अच्छे से यहाँ पे चेक कर लेना है या उसकी एनबीएफसी को चेक करना है और उसके बाद ही हमारे को loan के लिए अप्लाई करना है। तो यहाँ पे इस एप्लीकेशन की रेटिंग देख सकते हैं जो कि काफी अच्छी रेटिंग है, फोर पॉइंट फाइव की इसकी रेटिंग है। और यहाँ पे देख सकते हैं कि जितनी भी रेटिंग है इसकी फाइव स्टार में यहाँ पे काफी लोगों को हमने इन्होंने यहाँ पे रेटिंग की है और काफी लोगों को इस एप्लीकेशन से यहाँ पे loan मिला भी है। तो loan अप्लाई करने के लिए हमारे को करना क्या पड़ेगा, हमारे को अबाउट सेक्शन पे चलना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे चेक करेंगे कि एप्लीकेशन हमारे को अबाउट सेक्शन पे क्या बता रही है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि आप यहाँ पे पूरे दस हज़ार रुपये की यहाँ पे लिमिट ले सकते हैं और जो दस हज़ार रुपये की आप लिमिट लेंगे इंस्टेंट अपने बैंक खाते में भी यहाँ पे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा और ऊपर करना तो यहाँ पे एग्जाम्पल तौर पे आप पे चेक कर सकते हैं। आपको यहाँ पे जो लिमिट मिलेगी तो ज़ीरो परसेंट इंटरेस्ट की यहाँ पे लिमिट मिलेगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप अगर एक हज़ार रुपये के loan को यहाँ पे अप्लाई करते हैं, जिसका टाइम आपको नाइन्टी डेज़ का भी यहाँ पे मिल सकता है और इंटरेस्ट आपको एक रुपये का भी नहीं लगेगा। प्रोसेसिंग फीस आपको यहाँ पे देनी पड़ेगी दो सौ दस रुपये की और जीएसटी प्रोसेसिंग फीस आपको सैंतीस रुपये देनी पड़ेगी और टोटल चार्ज आपको देना पड़ेगा चौबीस दो सौ सैंतालीस रुपये आपको देना पड़ेगा और यहाँ पे निन्यानवे पॉइंट बारह परसेंट की आपकी अप्रैल रेंज यहाँ पे लगेगी और जो अमाउंट यहाँ पे ग्यारह सौ अस्सी रुपये आपको यहाँ पे पे करना पड़ेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि कितना आपको यहाँ पे खाते में आने वाला है, कितना आप इसको जो प्रोवाइड कौन करता है वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे लिखा है loan the approval और the R B registered NBFC Keron financial service private limited. तो यहाँ पे जो एप्लीकेशन है एकदम एनबीएफसी एप्लीकेशन है। तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा और ऊपर करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं loan का ऑप्शन यहाँ पे मिल रहा है। उसके बाद साठ डे से लेके 150 डे तक आप यहाँ पे एप्लीकेशन पे यहाँ पे loan ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने आपको यही बोला था कि सबसे पहले आपको एप्लीकेशन को अच्छे से चेक करना है और उसके बाद आपको loan के लिए अप्लाई करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो एप्लीकेशन है चौबीस गुना सात, तो यहाँ पे रियल टाइम यहाँ पे लिखा हुआ है कि अवेलेबल चौबीस गुना सात real time loan application available है और आप यहाँ पे एक हज़ार से लेकर दस हज़ार रुपये का आप यहाँ पे loan ले सकते हैं। अगर आप यहाँ पे loan अप्लाई करने में किसी प्रकार से कोई भी दिक्कत है तो कॉन्टैक्ट नंबर अवेलेबल है, आप इनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और मेल आईडी से भी आप इनसे यहाँ पे बात कर सकते हैं। तो यहाँ पे साफ साफ यहाँ पे लिखा गया है अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो आप इस एप्लीकेशन पे loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे लिखा है to credit cash zero percent interest student loan, तो real time student credit student loan. तो यहाँ पे जो एप्लीकेशन है सिर्फ स्टूडेंट के लिए वर्क कर रही है, तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा और देख लेना है। तो यहाँ पे लिखा है loan the process your the R B I registered NBFC Keron financial service limited. तो यहाँ पे एप्लीकेशन ने यहाँ पे सबसे पहले ऊपर भी लिखा है, तो यहाँ पे मैंने आपको बोला था कि सबसे पहले loan अप्लाई करने से पहले आपको अच्छे से चेक कर लेना है और उसके बाद ही आपको loan के लिए अप्लाई करना है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि यहाँ पे साफ साफ लिखा है कि student loan app get instant credit up to दस हज़ार, तो आपको दस हज़ार रुपये की यहाँ पे लिमिट मिल जाएगी। और यहाँ पे लिखा है air you are the college student in India, अगर आप एक किसी कॉलेज में पढ़ते हैं तो आपको यहाँ पे कॉलेज की तरफ से यहाँ पे लिमिट मिले, मतलब कि एप्लीकेशन की तरफ से आपसे लिमिट मिलेगी और इस लिमिट को आप किसी भी प्लेटफॉर्म पर जाके यूज कर सकते हैं। अगर आप इसकी रिपेमेंट को टाइम पे यूज करेंगे तो आपका जो सिबिल स्कोर है वो भी यहाँ पे इंक्रीज हो जाएगा। तो यहाँ पे लिखा हुआ है साफ, यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा है build your your credit score. अगर आप इसकी रिपेमेंट टाइम पे करेंगे आपका सिबिल स्कोर अच्छा हो जाएगा और आपको अच्छी खासी बाद में यहाँ पे लिमिट भी यहाँ पे बढ़ा के दे दी जाएगी। तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा बैक चलना है, तो एप्लीकेशन कौन सी है वो भी मैं आपको बताऊंगा। उसके बताने से पहले मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे बैक चल के आपको दिखा दे रहा हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो एप्लीकेशन है वो है यहाँ पे to create to create student loan app. तो आपको थोड़ा सा ऊपर करना, तो यहाँ पे आपको मैंने सारा कुछ बता दिया। यहाँ पे देख सकते हैं कि सिबिल स्कोर यहाँ पे कितना है। तो अगर आप इसकी रिपेमेंट टाइम पे करेंगे आपका सिबिल स्कोर भी अच्छा हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारे कैशबैक का ऑफर भी यहाँ पे देखने को मिलेंगे।
अगर आप इसकी रिपेमेंट टाइम पे करते रहेंगे, आपका जो टाइम है पूरे 90 डेज़ का मिल जाएगा। उसके बाद आपको अच्छे से इसकी रिपेमेंट करनी है। अगर आपको सिबिल स्कोर को अपने मेंटेन करके रखना है तो इसकी रिपेमेंट आपको टाइम पे करनी है। अगर आपको इस एप्लीकेशन से loan मिलता है तो आपको रिपेमेंट एकदम टाइम पे इसकी यहाँ पे करनी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी रेटिंग काफ़ी अच्छी है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना। थैंक यू दोस्तों।